नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज का जो टॉपिक हम लोग बोलेंगे ये एक आ, क्या है, मतलब जो लोग कंपोजिशन कर रहे हो और आ, जो लोग सोच रहे हो, जैसे कि बहुत सारा लोग ऐसा है आ, दोनों इंस्टॉल करके रखा है क्योंकि कब cubase 11 बंद हो जाएगा, कब cubase 5 क्रैश कर जाएगा, कब Nuendo क्रैश कर जाएगा, कोई ठीक नहीं है। इसीलिए दो तीन सॉफ्टवेयर लोड करके रखा है। बहुत सारे लोग ऐसा ऐसा कर रहा है। और जो cubase 11 और cubase 10.5 कोई भी यूज़ कर रहा हो उसमें भी एक दिक्कत हो रहा है, जैसे आ, काम करते करते अचानक से बंद हो जा रहा है और फिर से दोबारा करना पड़ता है। और ऐसा ऐसा टाइप में, मतलब इस टाइप का सिचुएशन अगर चलेगा तो स्टूडियो में रिकॉर्डिंग करने में बहुत ही दिक्कत हो जाता है। तो कुछ लोग सोच रहे हैं नया खरीद लूँ, कुछ लोग सोच सोच रहे हैं नहीं ठीक है cubase 5 ही ठीक है, cubase 11 में नहीं जाएंगे क्योंकि cubase 5 उत, उतना ज़्यादा क्रैश नहीं करता है जितना cubase 11 करता है, क्रैक वर्जन में हम बोल रहे हैं। और ओरिजिनल वर्जन में जाओगे तो ऐसा बात नहीं ओरिजिनल वर्जन खरीद लोगे उसके बाद क्रैश नहीं करेगा, ऐसा भी बात नहीं है। क्योंकि क्या होता है, मशीन जब बहुत ही बिजी हो जाता है उस टाइम में प्रोसेस कर नहीं पाता है ठीक से, तो प्रोसेस नहीं करने का वजह से वो क्रैश कर जाता है। वो ओरिजिनल बोलो डुप्लीकेट बोलो, डुप्लीकेट में होता है कि ज़्यादातर होता है, ओरिजिनल में भी होता है, हम देखा है उसको भी थोड़ा सा प्रॉब्लम दिक्कत होता है। क्योंकि क्या है 64 बिट अभी जो जितना सारा सॉफ्टवेयर चल रहा है सभी 64 बिट का ही चल रहा है, सभी जितना सारा है जो नया नया निकल रहा है सब 64 बिट का ही हो रहा है। तो इसमें क्या और भी एक दिक्कत हो जा रहा है क्योंकि cubase 5 में नहीं आ रहा है वो, अगर स्टाइलस आपने लोड कर लिया तो ट्रिलियन नहीं आ रहा है, ट्रिलियन कर लिया तो ओमनिस्फीयर नहीं आ रहा है, तो ऐसा टाइप का प्रॉब्लम हो रहा है। और 5 में आ रहा है नहीं तो 11 में नहीं आ रहा है, और 11 में आ रहा है 5 में नहीं आ रहा है। तो ये जो पूरा दिक्कत है ये बहुत लोगों को परेशान करके रखा रख दिया है, क्योंकि आ, कब बंद हो जाएगा को जानते नहीं है। तो इसका वजह से हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक्चुअली जब काम करेंगे तब छोटा छोटा करके काम, पहले तो ये देखना चाहिए जो आ, हम लोग इंस्टॉल किया है, जैसे कि स्टाइलस बोलिए, ओमनिस्फीयर बोलिए, कीस्केप बोलिए, स्पेक्ट्रासोनिक्स का कोई कोई भी इंस्टॉल किया है नहीं तो नेक्सस बोलिए, नेक्सस 3 बोलिए, तो इसका दो वर्जन, मतलब जब आप लोग इंस्टॉल कर रहे हो उसका 32 बिट और 64 बिट एक साथ है कि नहीं है।
ये पहले देखना है। तो नया जो स्टाइलस निकल गया है उसका ओनली 64 बीट है, 32 बीट है नहीं। सिक्सटी फोर बीट ही सपोर्ट करता है और उसमें को, कुछ ज़्यादा सैम्पल्स भी हैं उसके अंदर, और ओमनीस्फीयर भी नया हो गया है। तो हम जो बोलना चाहते हैं, जब आप लोग काम कर रहे हो cubase 5 में बोलो और cubase 11 में बोलो, दोनों सॉफ्टवेयर लेके जब काम कर रहे हो, तब जब कोई भी मिडी का काम कर रहे हो तो मिडी एक बार काम करके उसको थोड़ा सा रेंडर कर दो। क्या होता है, जितना ट्रैक्स लेके आप लोग काम करोगे, इंस्ट्रूमेंट ट्रैक्स जितना लेके आप लोग काम करोगे उतना ही बिजी होते जाएगा। तो आप लोग देख सकते हो, जैसे कि स्टूडियो के अंदर अगर जाओगे तो इधर आप लोगों को मिलेगा जैसे कि ऑडियो परफॉर्मेंस, ठीक है। अभी कुछ ट्रैक्स हमने लिया नहीं है, तो एक एक करके हम बढ़ाते जाएंगे तो ये थोड़ा-थोड़ा करके परफॉर्मेंस मतलब ये लोड बढ़ता जाएगा, डिस्क कैशे भी बढ़ता जाएगा, मैक्सिमम एवरेज ये जो ऑडियो परफॉर्मेंस जो है ये भी बढ़ता जाएगा। जब ये 50% तक चला जाएगा तब वो प्रोसेस ठीक से कर नहीं पाएगा। 50% के ऊपर जब हो जाएगा तब लोड इतना ज़्यादा हो जाता है, आ, किसी का actually thirty two G B, thirty two, हाँ, बत्तीस जी बी रैम बहुत सारा लोगों के पास है ही नहीं, सिक्सटीन जी बी है, एट जी बी भी है। तो उसमें वो विंडोज़ चला रहा है, उसमें cubase चला रहा है, उसमें फिर एक वी एस टी भी चला रहा है, तो वी एस टी का लेयर चला रहा है। तो आपने आ, शायद दो ओमनीस्फीयर ले लिया, एक स्टाइलस ले लिया, एक कॉन्टैक्ट ले लिया, बस इसमें जो लोडिंग हो जाएगा 50% का ऊपर चला जाएगा। तो जब कोई भी काम करोगे तो एक एक ट्रैक करके उसको एक्सपोर्ट कर दो, एक्सपोर्ट कर दो ऑडियो में, और ऑडियो में एक्सपोर्ट करके वो ट्रैक को फ्रीज कर दो। कैसे फ्रीज करना, करना पड़ता है, जैसे कि हम इसको इधर एक सपोज कॉन्टैक्ट ले लिया, तो कॉन्टैक्ट एक, एक कॉन्टैक्ट से तो होगा नहीं, बहुत सारा कॉन्टैक्ट लेना पड़ता है। हम दिखाया भी है, जैसे कि कॉन्टैक्ट का ये अगर हम लोग खोलेंगे, एडिट इंस्ट्रूमेंट चैनल अगर हम लोग खोलेंगे तो ये कॉन्टैक्ट हो गया, इसका 16 चैनल हम लोग यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि और एक मिडी ट्रैक अगर हम लोग लेंगे तो ये कॉन्टैक्ट का कोई भी स्ट्रिंग्स हो, हो सकता है, S T R I N G S strings हो सकता है। तो ये 2 नंबर चैनल हो गया, ठीक है। तो चलेगा वही कॉन्टैक्ट, मगर इसका 2 नंबर चैनल से हम लोगों को क्या करना पड़ेगा ना, इसमें एक नंबर चैनल में सपोज हम इसको एक सोलो वायलिन लोड कर दिया, थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि ये ज़्यादा मतलब लोड ज़्यादा लेता है, पूरा असेंबल करके सब कुछ करके फिर ये प्लेटफॉर्म देता है। तो ये चैनल नंबर 1 हो गया। तो ये जब आएगा इधर आप लोगों को दिखाएगा जैसे कि चैनल नंबर वन हो, वन है, हाँ ऑलमोस्ट हो गया है।
तो हाँ ये हुआ है, देखिए इधर आप लोगों को मिलेगा, जैसे कि जब आ जाएगा तो ये कौन सा नंबर, कितना नंबर चैनल है ना, ये वन नंबर चैनल है, नंबर वन, नंबर वन है। और ओमनी का मतलब है एनी चैनल, सिक्सटीन चैनल के अंदर एनी चैनल वो पकड़ लेगा, ठीक है। जब हम लोग इसको करेंगे तो इसको हम लोग दो नंबर चैनल में करेंगे, तो तब अगर हम जाइंट को लोड करें तो एक ही कॉन्टैक्ट के ऊपर हम लोग लोड कर रहे हैं, हो गया। तो जाइंट देखिए ऑटोमेटिकली दो नंबर चैनल में आ गया है। तो इसका रिकॉर्डिंग बटन, रिकॉर्ड बटन अगर प्रेस करेंगे तब जाइंट बजेगा। तो ये जाइंट अभी नहीं बज रहा है, नॉर्मली keyboard से अगर हम लोग प्ले करेंगे तो अभी ये बज रहा है। तो इसको थोड़ा सा ऊपर का जो ट्रैक है इसको थोड़ा सा हम लोग मिडी वन करेंगे और इसको मिडी टू करेंगे, ठीक है। तो ये ऊपर का बज रहा है और इसका जो जाइंट है इसमें जो कॉन्टैक्ट है हम लोगों को दिखाना पड़ेगा। ये keyboard है अभी, इसको थोड़ा सा हम लोग कॉन्टैक्ट में कन्वर्ट करेंगे। इसमें मिडी इनपुट हम लोग एक काम करते हैं, इसको थोड़ा सा एक पेंसिल लगा लेते हैं। इसको लगा के हम लोग अगर इसको प्ले करें, इसमें अगर प्ले करें तो पियानो बज रहा है, तो ये दो नंबर चैनल से बज रहा है, कॉन्टैक्ट का दो नंबर चैनल। और इसका अंदर अगर हम लोग कुछ प्ले करें, इसको थोड़ा सा ऊपर उठा दे रहा है, ठीक है। ये ये वायलिन बज रहा है, सोलो सोलो वायलिन बज रहा है। तो हम लोग ऐसा ऐसा करके मल्टीपल साउंड्स लोड कर सकते हैं जिसमें थोड़ा सा ऑडियो परफॉर्मेंस भी बढ़ जाएगा। क्योंकि क्या है, अभी हम लोग देख रहे हैं क्या, थोड़ा सा रेड मार्किंग कर रहा है और जब हम लोग प्ले कर रहे हैं तो उसका हिसाब से थोड़ा सा इसको तो हम लोग देख लेते हैं, जैसे कर दिया है इसको कुछ, इसको देखते हैं तो देखिए थोड़ा थोड़ा लोड करके लोडिंग हो रहा है। तो अभी हम लोग कितना वीएसटी लिया है, दो वीएसटी लिया है, तो दो वीएसटी के अंदर लोडिंग ज़्यादा हो जा रहा है। तो ऐसा करके हम लोग पाँच तो ले ही सकते हैं, क्योंकि लेंगे, क्योंकि लेयर करना है, अच्छा क्वालिटी साउंड देना है और उसका साथ साथ ड्रम भी बजाना है, तो इतना सारा मिनिमम सिक्सटीन जी बी रैम का रिक्वायरमेंट तो है ही, ठीक है ना। तो इसका हिसाब से हम लोग क्या करेंगे, कोई भी काम करने के बाद इसको राइट क्लिक करके, नहीं तो इधर ये बटन जो है इसको फ्रीज इंस्ट्रूमेंट चैनल कर देंगे। तो इसमें क्या होगा, लोडिंग आपका कम हो जाएगा और साउंड जो है वही बजेगा, हंड्रेड परसेंट बजेगा, मगर आप लोग कुछ एडिट कर नहीं पाओगे, चलेगा। अगर कोई एडिट करने का ज़रूरत है फिर हम लोग अनफ्रीज कर देंगे, अनफ्रीज करके हम लोग इसको एडिट करके फिर फ्रीज कर देंगे। जिसका, जिसका मशीन में रैम थोड़ा कम है तो उसके लिए ये सजेशन है। एक नंबर पॉइंट ये हो गया। दो नंबर पॉइंट क्या है, जब आप लोग वेब ट्रांसफ़र कर लोगे तो वो cubase 5 में भी खुल जाएगा।
Cubase 11, 11 का ज़रूरत ही नहीं है, cubase 5 में खुल जाएगा। अभी प्रॉब्लम जो है cubase 5 में, पेंट हम समझा देते हैं। cubase 5 में हम लोग थर्ट अगर हमारा पास सिक्सटीन जी बी रैम है फिर भी हम लोग इसको यूज़ नहीं कर पाएंगे, ओनली फोर जी बी यूज़ कर पाएंगे क्योंकि ये थर्टी टू बीट है। और cubase 11 में अगर हम लोग one twenty eight G B RAM लगा दिया है फिर भी हम लोग one twenty eight G B use कर पाएंगे। ये एक बहुत ही आ, मतलब क्या बोलता है, मतलब बहुत ही फैसिलिटी वाला बात हो गया। मतलब इसको यूज़ करने के लिए तो यही मेन प्रॉब्लम है जिसमें हम लोग cubase 11 का ऊपर काम करता है, नहीं तो 10.5 के ऊपर काम करता है। ये मेन ये मेन जगह है जिस जगह पर हम लोग पूरा यूटिलाइज कर सकते हैं, जो 16 बीट मतलब 32 बीट में हम लोग ये कर नहीं सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। तो इसका सॉल्यूशन सॉल्यूशन कैसे निकल जाए, क्योंकि ये भी फॉल्ट कर रहा है, क्योंकि ये भी इसमें जब लोडिंग ज़्यादा हो जा रहा है, लोडिंग कम भी है फिर भी ये क्रैश कर जा रहा है। क्रैक वर्जन में हम बोल रहे हैं, ओरिजिनल वर्जन में ऐसा नहीं होता है, उतना ज़्यादा क्रैश नहीं करता है। तो इसमें आ, अगर स्टाइलस नहीं आ रहा है तो कैसे हम लोग इसको ले आए। तो देखिए दो टाइप का चीज़ होता है इधर, कंप्यूटर माई कंप्यूटर अगर हम लोग जाएंगे तो उसमें एक दो तीन टाइप का चीज़ होता है। तो ये जो 32 बीट का कैसे हम लोग समझ पाए, जैसे कि प्रोग्राम फाइल एक से एट्टी सिक्स जो है ये 32 बीट का है और प्रोग्राम फाइल्स जो है ये 64 बीट का है। तो नॉर्मली अगर स्टाइलस में, स्टाइलस नॉर्मली लोड होता है क्या स्टेनबर्ग का अंदर, वी एस टी प्लगइन्स के अंदर लोड होता है, ठीक है, जैसे कि स्टाइलस आर एम एक्स बोल के लोड होता है, इधर होता है। तो ये सेम चीज़ अगर आप लोगों को प्रोग्राम फाइल स्पेक्ट्रासोनिक्स का स्टाइलस स्टेनबर्ग का अंदर अगर आप लोगों को वी एस टी इधर मिलेगा सेम, तभी वो 64 बिट में सपोर्ट करेगा, तभी वो आएगा। तो नॉर्मली दो जगह पर होता है, हम दिखा देते हैं प्रोग्राम फाइल, उसके बाद वी एस टी प्लगइन का अंदर भी हो सकता है स्टाइलस आर एम एक्स बोल के, और नहीं तो प्रोग्राम फाइल स्टेनबर्ग और वी एस टी प्लगइन्स के अंदर हो सकता है। तो नॉर्मली इसमें क्या होता है, जो प्रोग्राम फाइल का अंदर लोड होता है वो जितना सारा प्लगइन्स होता है सब 64 बिट का प्लगइन होता है, वो इसमें cubase 5 में नहीं आएगा, Nuendo 4 में नहीं आएगा। और जो प्रोग्राम फाइल एक्स एटी सिक्स का अंदर जो वी एस टी प्लगइन है इसका अंदर जो है ये ये आएगा cubase 5 में आएगा, ये जितना सारा प्लगइन्स है आ, आ जाएगा। और स्टेनबर्ग का अंदर जो है इसका अंदर भी जो है इसका सब सब कुछ आ जाएगा। तो अभी मेन प्रॉब्लम जो है, cubase 5 थोड़ा क्रैश कम करता है और cubase 11 थोड़ा ज़्यादा क्रैश करता है। तो इसके वजह से हम लोग कर क्या सकते हैं, जब हम लोग काम करें इसको थोड़ा सा रेंडर करके ऑडियो बना लेंगे एक नंबर, और इसको फ्रीज करके रखेंगे। ऐसा ऐसा करके जितना सारा ट्रैक्स है हम लोग बना के रेंडर करके करके हम लोग ऑडियो बना लेंगे। वो ऑडियो को हम लोग खोलेंगे, cubase 5 में भी खोल सकते हैं और cubase 11 में भी खोल सकते हैं। ऑडियो में उतना ज़्यादा ये होता नहीं है, जब वी एस टी लेते, लेते हैं हम लोग तो उसमें थोड़ा ज़्यादा लोडिंग हो जाता है, बढ़ जाता है। और दो नंबर एक पॉइंट है, जैसे कि बहुत सारे लोगों को लेटेंसी का प्रॉब्लम हो रहा है, cubase 5 में लेटेंसी नहीं हो रहा है, 11 में लेटेंसी हो रहा है, और नहीं तो 11 में नहीं हो रहा है, cubase 5 में लेटेंसी हो रहा है। तो लेटेंसी का प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आप लोगों को जाना पड़ेगा स्टूडियो के अंदर, स्टूडियो सेटअप, उसके अंदर जो आप लोगों का साउंड कार्ड है उसका कंट्रोल पैनल में जाना पड़ेगा, और उसमें जो बफर साइज है, बफर साइज का ऊपर लेटेंसी डिपेंड करता है। जैसे कि 256 बफर में हाँ, अभी हम लोगों को लेटेंसी क्या आ रहा है तो इसमें हम लोग देख पाएंगे, पाएंगे 6.417 मिली सेकेंड में इनपुट लेटेंसी है और आउटपुट है 11.134, मतलब थोड़ा सा लेटेंसी है, आ, हम लोग बोल सकते हैं पॉइंट फाइव मिली सेकेंड लेटेंसी है, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें हम लोगों को लेटेंसी महसूस नहीं होगा, फील नहीं होगा, ठीक है। अगर इससे भी हम लोग कम करना चाहते हैं तो बफर साइज को हम लोगों को और भी छोटा करना पड़ेगा, 128 करना पड़ेगा, तो तब लेटेंसी और भी कम हो जाएगा। तो टू फिफ्टी सिक्स बफर साइज एक स्टैंडर्ड बफर साइज है और 512 भी एक स्टैंडर्ड बफर साइज है, मगर 512 तभी हम लोग करेंगे जब हम लोग ऑडियो का काम करेंगे, मगर MIDI का काम जब हम लोग करेंगे तब 256 बफर साइज रखेंगे। तो इसका ऊपर लेटेंसी का डिपेंडेंसी होता है, मतलब ये इसका वजह से लेटेंसी होता है, ठीक है। अभी मेन जो प्रॉब्लम था वो उसको सॉल्व करने के लिए हम हम लोगों को दो एक पैरेलली जो लोग क्रैक यूज़ करते हैं उसके बारे में ही हम बोल रहे हैं, पैरेलली दो सॉफ्टवेयर में काम करना पड़ेगा, cubase 5 में भी करना पड़ेगा, cubase 11 में भी करना पड़ेगा। अभी मेन पॉइंट आ रहा है वोकल हम कौन सा जगह पर लें, cubase 11 में लें ना cubase Nuendo 10 में आ, लेंगे, नहीं तो Nuendo 4 में लेंगे। तो वोकल के बारे में हम आ, हर टाइम आप लोगों को बोलेंगे, जैसे कि वोकल अगर लेना है तो Nuendo 10 नहीं तो cubase 11, आ, हम प्रेफर करेंगे Nuendo 10 में अगर वोकल लेंगे तो उसमें क्वालिटी अच्छा होगा, मतलब Nuendo 4 का जैसे नहीं होगा, थोड़ा सा आप लोगों को चेंजेस मिलेगा। आप लोग थोड़ा सा टेस्ट करके देख लीजिएगा, हम ये हमारा हमारा फीलिंग्स हम बोल रहे हैं, आप लोग थोड़ा टेस्ट करके देख लीजिए, तो इसमें आप लोगों को थोड़ा सा आ, मतलब परेशानी थोड़ा सा कम होगा। और तो कुछ काम करने का नहीं है। नॉर्मली क्या है, जितना सारा प्लगइन्स है वो भी नेट में अवेलेबल है, इंस्टॉल भी हो जाता है, मगर इंस्टॉल हो जाने के बाद थोड़ा सा दिक्कत करता है, प्रॉब्लम करता है, cubase खोलता नहीं है, क्रैश कर जाता है। जितना बार हम खोलने के लिए कोशिश कर रहे हैं खोलने खोल नहीं रहा है। तो ये प्रॉब्लम तो बहुत सारा होता ही है, मगर ये प्रॉब्लम किसका वजह से होता है? बेसिकली जो उल्टा सीधा प्लगइन्स हम लोग लोड कर लेते हैं उसको cubase ठीक से नहीं कर पाता, मतलब उसको मैनेज नहीं कर पाता है ठीक से, इसका वजह से ये प्रॉब्लम होता है। Thank you दोस्तों। एक्चुअली ये एक ट्रबल शूटिंग था, इसका वजह से आप लोग थोड़ा बाद में देखोगे, जब भी देखोगे तो तो ऐसा ऐसा जगह थोड़ा सा चेक कर लेना। जब चेक करोगे आप लोगों को लगेगा हाँ ठीक है, इसको इसका वजह से प्रॉब्लम है, इसको हटा दो, तो ये काम नहीं कर रहा है ठीक से। हम लोग दूसरा चूज़ कर लेंगे ना, बहुत सारा कंप्रेसर है, बहुत सारा EQ है, बहुत सारा, मतलब यही प्रोक्यू थ्री करना पड़ेगा, नहीं तो इन्फिनिटी EQ ही करना पड़ेगा। इसके लिए मतलब ये कोई सॉल्यूशन नहीं है। दूसरा EQ EQ भी अच्छा है, वो इसका EQ यूज़ कर सकते हो, टी रेक्स का EQ यूज़ कर सकते हो, बहुत बहुत ही अच्छा EQ है। तो thank you दोस्तों, thank you for watching this video. आप लोग देखिए और कमेंट करके हमको बोलिए जैसे कि आप लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ।